Hello everyone, welcome to our channel, this is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी कक्षा आठ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ क्विज अभ्यास सॉल्यूशन, जो कि प्रत्येक सैटरडे, प्रत्येक शनिवार को आती है, जिसमें हम काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स की क्विज अभ्यास सॉल्यूशन एक ही वीडियो में देखते हैं। तो सभी सब्जेक्ट्स के, जिन भी सब्जेक्ट्स की क्विज अभ्यास सॉल्यूशन उपलब्ध है, उन सभी सब्जेक्ट्स के वीडियो हम इसी पार्ट में देखेंगे, सभी क्वेश्चन के आंसर्स। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले गणित की क्विज अभ्यास का सॉल्यूशन। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा इसी तरह मेरे साथ। क्वेश्चन फर्स्ट है, एक बटा चार को दशमलव भिन्न में बदलिए। तो एक बटा चार को जब आप दशमलव भिन्न में बदलेंगे तो चार में एक का भाग लगाएंगे तो एक में भाग जाएगा नहीं, तो क्या करेंगे हम, पॉइंट लगा देंगे जिससे जीरो आ जाएगा। Then दो बार जाएगा भाग, ठीक है, then क्या बचेगा दो, then क्या जाएगा पाँच। तो यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट क्लिक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन फर्स्ट को क्लिक कर देना है। क्या आ जाएगा आंसर, पॉइंट टू फाइव, ठीक है, जीरो पॉइंट टू फाइव। एक का दस से भाग है तो एक बटा दस को कर देंगे हम, देखिए जीरो को ऊपर ले जाएंगे तो पॉइंट वन हो जाएगा, तो यहाँ ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी आप है ना, जब इस तरह की संख्या देखते हैं एक बटा सौ, एक बटा दस, तो क्या होता है, जीरो को एक जीरो है तो पॉइंट एक हो जाएगा। जैसे एक बटा सौ होता तो पॉइंट जीरो वन हो जाता, एक बटा हज़ार होता तो पॉइंट जीरो जीरो वन हो जाता। तो जितने जीरो होते हैं उतनी संख्या के बाद में पॉइंट लगता है। देखिए तीन जीरो है तो तीन संख्या के बाद पॉइंट, दो जीरो हैं दो संख्या के बाद पॉइंट, एक जीरो है तो एक संख्या के बाद पॉइंट। तो इस तरह की संख्या को आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, तीन बटा क्वेश्चन मार्क बराबर पॉइंट जीरो थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तीन में ऐसा क्या करें कि पॉइंट जीरो थ्री बचे तो हमारे पास में आंसर आ जाएगा सौ। तीन बटा सौ देखिए करेंगे तो मैंने आपको पहले भी बताया है, देखिए तीन बटा सौ, दो संख्या के बाद पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा, ठीक है, दो संख्या के बाद पॉइंट लग जाएगा, ठीक है। तो जैसे एक बटा सौ होता है ऐसे तीन बटा सौ को जब सॉल्व करेंगे तो पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। निम्न में कौन सी संख्या पॉइंट जीरो पाँच आठ से छोटी है? पॉइंट जीरो पाँच आठ से छोटी यहाँ पर हो जाएगी option third point zero point zero three three, ठीक है। निम्न संख्याओं में से सबसे बड़ी कौन है? तो सबसे बड़ी है फोर पॉइंट थ्री। दिए गए दशमलव को आरोही क्रम में लिखिए, आरोही क्रम में लिखना है आपको, ठीक है, बढ़ते हुए क्रम में। तो यहाँ हो जाएगा बारह पॉइंट तीस, then greater than बारह पॉइंट पैंतीस, then बारह पॉइंट अड़तीस, ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा।
खाली स्थान भरे जीरो पॉइंट तीन गुना जीरो पॉइंट जीरो नौ बराबर होगा। तो यहाँ पर हो जाएगा नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस के बाद में पॉइंट लग जाएगा तो पॉइंट जीरो पॉइंट सत्ताईस आंसर आ जाएगा, जीरो पॉइंट दो सात आंसर आ जाएगा ऑप्शन सेकंड। मोटू हलवाई ने लड्डुओं के दो बैच बनाने के लिए एक सौ तिरसठ पॉइंट जीरो छः किग्रा चीनी का प्रयोग किया। उसने प्रत्येक बैच में कितनी चीनी डाली? तो प्रत्येक बैच में डाली एक सौ तिरसठ पॉइंट जीरो छः को डिवाइड कर दीजिए दो से, इक्यासी पॉइंट फाइव थ्री मतलब इक्यासी पॉइंट पाँच तीन किग्रा उसने चीनी डाली है एक बैच में। आशीष हार्डवेयर की दुकान में गया, लकड़ी की एक जैसी तीन तख्तियां खरीदी। उसने सब जब सारी तख्तियों को उनके किनारे जोड़कर देखा तो बनी रेखा एक पॉइंट पाँच नौ मीटर लंबी थी। प्रत्येक तख्ती कितनी लंबी थी? तो एक पॉइंट पाँच नौ को डिवाइड कर देंगे तीन से तो आ जाएगा पॉइंट पाँच तीन, ठीक है, जीरो दशमलव पाँच तीन मीटर। सीमेंट के प्रत्येक ब्लॉक का भार पॉइंट जीरो पॉइंट आठ किग्रा है। दस ब्लॉकों का कुल कितना भार हो जाएगा? तो दस गुना जीरो पॉइंट आठ कर देंगे तो आंसर आ जाएगा आठ किग्रा यानी आठ के जी, ठीक है। तो दस को आपको कर देना है पॉइंट आठ से, तो यहाँ अस्सी हो जाएगा, आठ पॉइंट जीरो तो ये कट जाएगा, तो यहाँ आठ किग्रा बच जाएगा, ठीक है। उनचालीस पॉइंट एक एक प्लस पंद्रह पॉइंट तीन छः को जोड़ना है आपको, तो यहाँ आंसर हो जाएगा जब जोड़ेंगे तो fifty four point four seven यानी चौपन पॉइंट सैंतालीस, तो चौपन पॉइंट चार सात ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। बारह सौ चौंतीस दशमलव एक दो से नौ सौ सत्तासी दशमलव नौ आठ घटाएं तो सही विकल्प कौन सा आ जाएगा? तो घटाने पर हमारे पास में देखिए, घटाने के लिए आप क्या करेंगे, इस तरह से इन संख्या को लिख देंगे। अब घटाएंगे, बारह में से आठ चार, दो में से आठ नहीं जाता तो हासिल लेंगे हम, ठीक है। जीरो में से नौ जाएगा नहीं, दस में से नौ गए तो एक, अब दशमलव लग जाएगा। तीन में से सात नहीं जाएगा, तेरह में से सात गए तो छः, दो में से आठ नहीं जाएगा तो बारह में से आठ गए तो चार, अब यहाँ बचेगा एक, ग्यारह में से नौ गए तो दो, यह आंसर आ जाएगा आपके पास में ऑप्शन सेकंड, दो सौ छियालीस दशमलव एक चार, ठीक है। लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, पचानवे दशमलव दो को डिवाइड करेंगे जब छः पॉइंट आठ से छः दशमलव आठ से तो आंसर बच जाएगा देखिए चौदह, पचानवे दशमलव दो छः दशमलव आठ पॉइंट से पॉइंट कट गया, अड़सठ से अब इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास में जब अड़सठ को डिवाइड करेंगे तो एक बार भाग जाएगा, ठीक है। पंद्रह में से आठ गए तो सात, आठ में से छः गए तो एक, एक सौ बहत्तर, चार बार बारह जाएगा तो चौदह आंसर आ जाएगा, ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। <clears throat> निम्न में कौन सी संख्या आठ सौ चौरानवे धन सॉरी आठ सौ चौरानवे दशमलव दो छः का विस्तारित रूप है? तो देखिए आठ सौ में सैकड़ा आ जाएगा, नब्बे में दहाई, चार में इकाई, देन दशमलव टू, देन दशमलव जीरो छः। ठीक है, सैकड़ा पे है तो जीरो छः को कर देंगे। तो इस तरह से इसका विस्तारित रूप लिखेंगे, ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। आठ सौ बत्तीस दशमलव छः को कैसे व्यक्त करेंगे? तो आठ सैकड़ा तीन दहाई दो इकाई दशमलव छः दशांश, दशमलव को कैसे करेंगे? छः दशांश के रूप में लिखेंगे, ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। अब देखेंगे सब्जेक्ट विज्ञान यानी science के क्विज अभ्यास का सॉल्यूशन। क्वेश्चन फर्स्ट है, निम्न में से कौन सी धातु द्रव अवस्था में रहती है? तो द्रव अवस्था में आपने देखा होगा पारा रहता है, जो कि थर्मामीटर बहुत सारी चीज़ों में यूज़ किया जाता है, और आपने देखा भी होगा पारे की गोलियां बनाने के लिए जब हम पारा लाते हैं तो वो लिक्विड अवस्था में रहता है, जबकि होने को वो धातु है। ठीक, तो ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा पारा। चेचक के टीके की खोज किसने की? Edward Jenner. कौन से रक्त समूह वाला व्यक्ति सार्वत्रिक दाता कहलाता है? तो सार्वत्रिक दाता यानी सभी को जो खून दे सकता है, ब्लड दे सकता है, ब्लड डोनर कहलाता है, वो होता है ओ समूह। ओ ग्रुप जो रहता है, जिस भी पर्सन का ओ ग्रुप रहता है, वो सभी को जो ये है ब्लड डोनेशन वो कर सकते हैं। ठीक है। विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को। निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति कौन सा लेंस प्रयुक्त करते हैं? जिसको पास से देखने में प्रॉब्लम होती है, पास से देख नहीं सकता है, उसके लिए यूज़ किया जाता है अवतल लेंस, और दूर दृष्टि दोष के लिए किया जाता है यूज़ उत्तल लेंस, और दोनों के लिए उत्तल और अवतल को मैच कर दिया जाता है ग्लास में और तब पहना जाता है। ठीक, यहाँ अवतल लेंस को करेक्ट कर देंगे। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पाँच जून। स्वच्छ भारत अभियान कब प्रारंभ किया? दो अक्टूबर 2014 को प्रधानमंत्री मोदी द्वारा इसका प्रारंभ किया गया था। तो महात्मा गांधी की जयंती अभी अभी गई है, तो 2 अक्टूबर 2014 को स्टार्ट किया था स्वच्छ भारत अभियान। ये भारत की सुप्रसिद्ध वैज्ञानिक है जिनका जन्म 12 नवंबर अठारह सौ छियानवे में मुंबई में हुआ था। इन्हें भारत के बर्डमैन के रूप में भी जाना जाता है। इस पक्षी वैज्ञानिक का नाम बताइए। तो इस पक्षी वैज्ञानिक का नाम है डॉक्टर सलीम अली, जिनका जिनको बर्डमैन के नाम से जाना जाता है। 12 नवंबर अठारह सौ छियानवे में मुंबई में इनका जन्म हुआ था।
खेजड़ली आंदोलन में सबसे बड़ी भूमिका रही थी अमृता देवी। तो आपने सुना ही होगा, जोधपुर में जब पेड़ों को काटा जा रहा था राजा के द्वारा, तब अमृता देवी एक ऐसी महिला थी जिन्होंने आवाज़ उठाई थी और उनके साथ में बहुत सारी महिलाओं ने भी आवाज़ उठाई थी और वो पेड़ की चिपक गई थी कि पेड़ कटेगा तो हम भी कट जाएंगे और इस तरह से उन्होंने अपनी जान दे दी थी। तो उन्होंने जो खेजड़ली आंदोलन है, खेजड़ी को बचाने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका उनकी रही थी। तो अमृता देवी यहाँ पर आंसर करेक्ट हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून को। आग बुझाने में काम आने वाली कौन सी गैस है? Carbon dioxide. Vermi compost बनाने में काम आने वाले कृमि का नाम बताइए। तो ये है केंचुआ। केंचुआ से बहुत अच्छी खाद बनती है, आपको तो पता ही होगा जो खेती करते हैं उन्हें। तो केंचुओं को तो रखा जाता है, पाला जाता है ताकि वो उपजाऊ करे उस भूमि को। तो यहाँ वर्मी कंपोस्ट जब बनाया जाता है तो उसके लिए सबसे ज़्यादा काम आने वाला एक कृमि है केंचुआ। वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रेट में बदलने वाले जीवाणु का नाम बताइए। रिजोबियम। किसी पदार्थ के इकाई आयतन की द्रव्यमान को क्या कहते हैं? इकाई आयतन के द्रव्यमान को कहते हैं घनत्व। जल शुद्धिकरण के काम आने वाली गैस का नाम बताइए। जल शुद्धिकरण में काम आने वाली गैस है क्लोरीन। क्लोरीन की मात्रा मिलाई जाती है जिससे कि जल शुद्ध हो सके। नींबू कुल फल में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। खट्टी चीज़ों में सिट्रिक अम्ल होता है। उबले हुए चावल में आयोडीन डालने पर उसका रंग परिवर्तित हो जाता है, क्यों? मंड या स्टार्च के कारण। मंड होता है, स्टार्च होता है चावलों में, जिसके कारण उसका चेंज हो जाता है कलर आयोडीन डालने पर। उच्च वासित वायु को चूने के पानी में प्रवाहित करने पर चूने के पानी का रंग हो जाता है दूधिया। अब देखेंगे सब्जेक्ट English के क्विज अभ्यास का सॉल्यूशन। तो क्वेश्चन फर्स्ट है, fill in the blank with the present continuous tense of the verb. Anil blank cricket, verb है प्ले। आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस यानी आईएनजी फॉर्म में लिखना है, तो यहाँ हो जाएगा playing, is playing. Helping verb plus verb की फॉर्म में आईएनजी जोड़ा जाता है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में। तो यहाँ अनिल है, सिंगुलर है, इसका यूज करेंगे, प्ले का हो जाएगा प्लेइंग, प्ले में आईएनजी जोड़ देंगे तो ऑप्शन सेकंड करेक्ट हो जाएगा। Anil is playing cricket, Anil cricket खेल रहा है। Fill in the blank with the present continuous tense of the verb. यहाँ पे भी प्रेजेंट टेंस, कंटिन्यूअस टेंस का यूज करना है। We blank to the park, यहाँ वी के साथ में यूज करेंगे आर और गोइंग आ जाएगा गो का, तो गो के बाद में लगेगा I N G, जिससे हो जाएगा गोइंग। ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। We are going to the park, हम पार्क जा रहे हैं।
यहाँ पर भी आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ करना है। I blank a patriotic song, मतलब मैं देशभक्ति सॉन्ग गा रही, पैट्रियोटिक यानी देशभक्ति, तो यहाँ हो जाएगा आई के साथ में तो एम ही लगेगा, तो यहाँ हो जाएगा I am singing, सिंग में I N G लग जाएगा, जिससे हो जाएगा सिंगिंग, गा रही हूँ, पैट्रियोटिक सॉन्ग, देशभक्ति song, I am singing a patriotic song. यहाँ पे भी प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ करना है। My mother teaches English, तो यहाँ हो जाएगा my mother is teaching English. Change करना था आपको सेंटेंस को प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में, तो यहाँ हो जाएगा my mother के साथ में लग जाएगा is, teach का हो जाएगा टीचिंग, English आ जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा mother, my mother is teaching English, मेरी मदर पढ़ा रही है English. Change the given sentence to present continuous tense, they enjoy the movie, they के साथ में आ जाएगा are, they are enjoying the movie. तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है तो वर तो लिखेंगे नहीं, यहाँ पर आर ही आएगा, और दे बहुवचन है इसलिए आर लिखा है, और एंजॉय में हो जाएगा I N G जोड़ करके enjoying the movie, way enjoy कर रहे हैं मूवी को। यहाँ अगेन हमें चेंज करना है सेंटेंस को, it rains heavily, तो इट के साथ यूज करेंगे it is, it is raining heavily, यहाँ बारिश काफ़ी हैवीली हो रही है, यानी बहुत तेज बारिश हो रही है, तो यहाँ हो जाएगा second option correct. Fill in the blank with simple present form, uh, form of the verb. आपको सिंपल प्रेजेंट टेंस में वर्ब लिखनी है। Ram blank to school every day, तो यहाँ हो जाएगा गो के साथ जुड़ जाएगा ई एस, क्योंकि राम सिंगुलर है तो सिंगुलर फॉर्म में ई एस जुड़ता है, एस या E S present simple tense में। तो यहाँ हो जाएगा Ram goes to school every day, Ram every day यानी प्रत्येक दिन स्कूल जाता है। अगेन यहाँ सिंपल प्रेजेंट टेंस में यूज़ करेंगे हम वर्ब को। Children blank in the park every morning every evening, तो यहाँ चिल्ड्रन के साथ में हो जाएगा, चिल्ड्रन काफ़ी सारे बच्चे को बोलते हैं, तो यहाँ हो जाएगा play, children play in the park every evening, बच्चे जो है प्रत्येक शाम को पार्क में खेलते हैं। Fill in the blank with simple present form of the verb, the sun blank in the west, तो यहाँ हो जाएगा the sun sets in the west. Sun कहाँ पर अस्त होता है? वेस्ट में, पश्चिम में। Choose the correct question for the given statement, the bank is near the park. अब क्वेश्चन बनेगा where is the bank, bank कहाँ है? The bank is near the park, park के पास है बैंक। ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। अगेन क्वेश्चन बनाना है हमें, my father is in America, मेरे फादर अमेरिका में है। क्वेश्चन बनेगा वेयर is your father, तुम्हारे फादर कहाँ हैं, तुम्हारे पापा कहाँ हैं।
नेक्स्ट करेक्ट क्वेश्चन बनेगा, the student is with his teacher. Student किसके साथ है? टीचर के साथ है उसके। तो यहाँ हो जाएगा where is the student, student कहाँ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है join the sentence with the conjunction both and. Both and का यूज करना है, इसका अर्थ होता है दोनों और। Meera is hard working, Meera is intelligent. तो दोनों ही काम करती है, देखिए मीरा हार्ड वर्किंग भी है और इंटेलिजेंट भी है। तो यहाँ हो जाएगा Meera is both hard working and intelligent. Meera hard work दोनों ही है, तो मीरा हार्ड वर्किंग और इंटेलिजेंट दोनों ही है। जॉइन the sentence again हमें कंजक्शन यूज करना है बोथ एंड का। You can go by bus, you can go by train. यहाँ हो जाएगा you can go both by bus and train. तुम जा सकते हो किसके द्वारा? बस या ट्रेन के द्वारा, दोनों के साथ में, दोनों में से किसी के भी द्वारा जा सकते हो। ठीक है, तो ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। Anil has a laptop, his friend has a laptop. तो यहाँ हो जाएगा both Anil and his friend have laptop. Have आ जाएगा, दो के साथ में यूज़ कर रहे हैं और दोनों के पास में एक ही चीज़ है, तो यहाँ पर जो, अ, सब्जेक्ट है उनके पहले आ जाएगा both. Both Anil and his friend have laptops, laptops हो जाएगा। ठीक है, तो ये डन होता है आपका क्विज अभ्यास सॉल्यूशन, जिसमें हमने English, science और मैथ्स के क्विज अभ्यास का सॉल्यूशन देखा है। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई भी डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इस तरह से डन होता है आपका आज का क्विज अभ्यास सॉल्यूशन। तो इसी तरह और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखने के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।